दालचीनी एक मसाला है। दालचीनी की छाल तेजपात की वृक्ष छाल से अधिक पतली, पीली और अधिक सुगंधित होती है। यह भूरे रंग की मुलायम और चिकनी होती है। फलों को तोड़ने पर भीतर से तारपीन जैसी गंध आती है। इसके फूल छोटे, हरे या सफ़ेद रंग के होते हैं। अगर आप दालचीनी की पत्तियों को मलेंगे तो इससे तीखी गंध आती है। दालचीनी का प्रयोग कई तरह की बीमारियों को ठीक करने में किया जाता है। पतंजलि के अनुसार दालचीनी के सेवन से पाचन तंत्र संबंधी विकार, दांत व सिर दर्द, चर्म रोग, मासिक धर्म की परेशानियां ठीक की जा सकती हैं। इसके साथ ही दस्त और टीबी में भी इसके प्रयोग से लाभ मिलता है। आप जरूर जान लें कि दालचीनी के इस्तेमाल से कितने प्रकार के फायदे होते हैं, ताकि समय पर दालचीनी का उपयोग कर आप भी फायदा ले सकें। भूख को बढ़ाने के लिए दालचीनी का सेवन। 500 मिग्रा शुंठी चूर्ण, 500 मिग्रा इलायची तथा 500 मिग्रा दालचीनी को पीस लें। भोजन के पहले सुबह शाम लेने से भूख बढ़ती है। उल्टी को रोकने के लिए दालचीनी का प्रयोग। दालचीनी का प्रयोग उल्टी रोकने के लिए भी किया जाता है। दालचीनी और लौंग का काढ़ा बना लें। 10-20 मिली मात्रा में पिलाने से उल्टी पर रोक लगती है। आंखों के रोग में दालचीनी का प्रयोग। अनेक लोग बराबर शिकायत करते हैं कि उनकी आंखें फड़कती रहती हैं। दालचीनी का तेल आंखों के ऊपर पलक पर लगाएं। इससे आंखों का फड़कना बंद हो जाता है और आंखों की रोशनी भी बढ़ती है। दांत के दर्द से आराम पाने के लिए दालचीनी का सेवन। जिन लोगों को दांत में दर्द की शिकायत रहती है, वे लोग दालचीनी का फायदा ले सकते हैं। दालचीनी के तेल को रुई से दांतों में लगाएं, इससे आराम मिलेगा। दालचीनी का प्रयोग कर सिर दर्द से आराम। अगर आप सिर दर्द से परेशान रहते हैं तो दालचीनी का सेवन करें। दालचीनी के 8-10 पत्तों को पीसकर लेप बना लें। दालचीनी के लेप को मस्तक पर लगाने से ठंड या गर्मी से होने वाली सिर दर्द से आराम मिलता है। आराम मिलने पर लेप को धोकर साफ कर लें। दालचीनी के उपयोग से खांसी में फायदा। खांसी के इलाज के लिए दालचीनी का प्रयोग करना फायदेमंद होता है। खांसी से परेशान रहने वाले लोग आधा चम्मच दालचीनी के चूर्ण को दो चम्मच मधु के साथ सुबह शाम सेवन करें। इससे खांसी से आराम मिलता है।